हारुफिक्स सैमसंग S7H बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का थिकिराच योटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवास में बेटरी स्लो चार्जि करने को मिल जाते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा यहाँ पर दोस्तों मैं आपको चार्जिंग के रिलेटेट बहुत सारे कुछ बाते बताने वाला हो ठीक है कैसे आपको यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्फ करना है उसका सॉलूशन भी मैं आपको बताने वाल के डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा चलिए दॉस्तों वीडियो शुरू करते हैं कि तो यहाँ पर दोस्तों जवी बेटरी स्लोया चारजिंग udah जैवा तो ज्यादा तर दोस्तों यह पर आपका जो चार्जिंग एड़ेप्टर है या तो फिर चार्जिंग केबल है उसके वज़े से भी प्रॉब्लम होते हैं ठीक है तो आप दोस्तों हमेशा एक और जीनल चार्जर ही यूज़ करें अपने मॉबाइल पर अगर दूबली के चार चार्जिंग बदल बदल के मोबाइल को चर्च करते हैं तो दोस्तों इसके हो जाते हैं जहीकर आप सतानी vendha करते हैं आप चार्जिंग करते हैं तब भी दोस्तों यहां करते हैं और यह अब पाद हमेशा चार्जिंग फ्लोई होते रहेगा ठीक है यारी कि आपको गेमिंग नहीं करना है जब आप चार्जिंग करते हैं ठीक है इस चीज़ को आपको एवोइड करना है उसके बाद अपका कनेक्शन ठीक है जैसे की वाइफाई ब्लुटूट या फिर मोबाइल डेटा मोबाइल होत्सपोर्ट लोकेशन अगर यह सब एसी ओन पड़ा हुआ है बीना मतलब के तो आपको यह सब भी बन करना होगा और यह चेक करना होगा कि आपके मोबाइल पर ऐसा कोई अप् ठीक है इस तरह केंगा जो अप्र sano approach लोते तो इस तरह के मोबाइल इस प्रेस काफी जादा निवाइजर के अचे ज SCT को जाए threshold इसके बाद दोस्तों यहाँ पें आपको मिलेगा बेटरी एंडी डिवाइस के Lucar तो जाके दोस्तो एक बार आप अपने बेटरी चेक करें यहाँ पर आपको क्या करना है Optimize Now पर क्लिक करना है उसके बाद सारे बेटरी Optimize हो जाएगा 100% आपका यहाँ पर बेटरी जो है वो सेट हो जाएगा ठीक है उसके बार आप बेटरी पर जाएए More सेटिंग पर क्लिक करें Fast Charging का Option है तो Fast Charging को Enable कर दे ठीक है तो Fast Charging को Enable कर दे और Adaptive बेटरी इसको भी Enable कर दे तो इस तरीके से दोस्तो आप यहाँ पर थोरा सा अपना बेटरी को Optimize करके Save कर सकते हैं तो इस तरीके से दोस्तो आपका जो बेटरी Slow Problem है वो काफी हद तक Fix हो जाएगा सारे सात दोस्तो यहाँ पर हम Software Update नहीं करते है तब दोस्तो हमें problem आ जाते तो उसके लिए दोस्तो आपको आपको जाना आपको इंडिन दोस्तों आपको यहाँ पर इंस्टाल करना है तो फिर को इंस्टाल करना और दोस्तों इस से आपका बेटरी प्रॉड़्ब्लेम फिक्स हो जाएगा तो यह सारे solutions आप कर सकते सारे साथ में दोस्तों जो भी मैंने आपको रिजन बताए उसमें भी आपको ध्यान देना है लेकिन दोस्तों यह पर मानने जिए आपने सारे solution करके देखा फिर भी problem solve नहीं हो रहा है तो एक बार आप अपने मोबाइल को factory data data reset कीजिए उसके लिए general management पर जाना है और आपको reset का option मिल जाएगा एंड एंड फेक्टरी data reset पर क्लिक करके रिसेट कर देना है ठीक है भाई एनी चांस इसके बाद भी ना हो तो आप किसी भी technician के पास या फिर service center के पास जाके अपने problem को fix कर सकते है क्योंकि दोस्तों आपका बेटरी आपकर खराब हो चुका है या तो फिर आपका charging जो पीन रहते हैं वो खराब हो चुका है mobile का ठीक है तो उसको change करने के बाद रिपेर करने के बाद ही problem solve होगा तो इस तरीके से दोस्तों solve किया जाते है बेटरी slow charging problem उमीद कर होते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा थैंक्स पर राची